GURUVAR प्रणाम, मैं संजय कुमार। यकीनन मुझे भी यकीन नहीं था कि इतना जल्दी GURUVAR का मैं अतिरांक लेके आऊँगा। जो लोग पहली बार देख रहे हैं उनको बता दूं कि 2 अक्टूबर को गांधी जयंती के शुभ अवसर पे हमने एक यूट्यूब पे एक एजुकेशन फील्ड का करंट अफेयर्स के लिए एक मैगजीन की शुरुआत की है जिसका नाम है GURUVAR। इस मैगजीन में शिक्षा क्षेत्र से जुड़े हुई सारी सूचनाएं करंट की होती हैं और ये किसके लिए इंडिस्पेंसेबल है, चाहे किसी भी ढंग की सरकारी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो या कोई भी एंट्रेंस एग्जाम एजुकेशन का कर रहे हो, बीएड कर रहे हो, सीयूईटी कर रहे हो या आप डीएलएड कर रहे हो, बीएड, कोई भी स्टेट के PGT, TGT, allteachers exam या कोई शिक्षक हैं उनको भी पता होना चाहिए, अपडेट होना चाहिए कि सोसाइटी में एजुकेशन में क्या चेंज हो रहा है। कोई यूनिवर्सिटी प्रोफेसर है उसे भी ये जानना चाहिए क्या चेंज हो रहा है। अभिभावकों को, गार्डियन को जानना चाहिए कि आखिर क्या परिवर्तन है, मेरा बेटा क्या पढ़े, मेरे बच्चे क्या पढ़े। समाज के हर व्यक्ति में खूब खूब इसका महत्व है। चूँकि समाज में सबसे ज़्यादा आज भी किस फील्ड का सबसे ज़्यादा हस्तक्षेप है तो वो शिक्षा है। और पहली ये मैगजीन है अपने किस्म की, तो इतना जल्दी 2 दिन के अंदर मुझे अतिरांक इसलिए लाना पड़ा कि दिल्ली यूनिवर्सिटी की कुछ घोषणाएं हुई हैं। अगर मैं 15 दिन इंतज़ार करता, जो इसका, इसका आवृत्ति है, फ्रिक्वेंसी है, तो बातें छूट जाती। और मैं इसके माध्यम से बहुत सारी चीज़ों को बताता हूँ, इसलिए शुरू से अंत तक इस वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, पसंद आए तो, और शेयर कीजिए जितना अधिक से अधिक। यही मेरे लिए सहयोग है। फिलहाल ये निःशुल्क है। चलिए बात करते हैं कि SOL, school of open learning ने देश में शिक्षा का इतिहास बदला था। 60 साल पहले इसकी शुरुआत हुई थी, बहुत अद्भुत बात है। और इसका ज्योग्राफिकल एरिया पूरा हिंदुस्तान है। हिंदुस्तान में कहीं का भी बच्चा दिल्ली यूनिवर्सिटी का डिग्री ले सकता है। उस डिग्री पे दिल्ली यूनिवर्सिटी लिखा होता है, नो एसओएल, नो पत्राचार, कुछ भी नहीं। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी आज देश की सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी है। तो इस बात को याद रखिए, कॉमन एजुकेशन में नंबर 1 पे है। तो इस विश्वविद्यालय से आपको डिग्री मिलती है। और दिल्ली यूनिवर्सिटी ने नई शिक्षा नीति के साथ, चूंकि दिल्ली यूनिवर्सिटी का एक जानकारी दे दूं कि शताब्दी वर्ष मनाया जा रहा है, ठीक आज से 100 वर्ष पूर्व दिल्ली यूनिवर्सिटी की स्थापना हुई थी, तो शताब्दी वर्ष है।
तीन चार खुशियां एक साथ है। साठ वर्ष इसके स्कूल ऑफ ओपन <clears throat> लर्निंग के हो रहे हैं, जिसको देसी भाषा में हम पत्राचार बोलते थे। तीसरी बात इसमें जो हो रही है कि इसके द्वारा और नई शिक्षा नीति आ गई। नई शिक्षा नीति आ जाने से क्या हुआ कि तीनों चीज़ें कनेक्ट हो रही हैं, शताब्दी वर्ष भी है, साठ वर्ष उसके भी हैं, तो ढेर सारी सारे परिवर्तन हुए हैं। नई शिक्षा नीति के सारे अर्ज को, सारे आग्रह को एक्सेप्ट किया गया है। चूंकि नई शिक्षा नीति सोसाइटी के अंदर जॉब ओरिएंटेड Education चाह रही है, मार्केट से मैच करने वाली Education चाह रही है, और उस चीज़ को दिल्ली विश्वविद्यालय ने बहुत वाइब्रेंट कर दिया, बहुत सारे अवसर लाके खोल दिए। तो जानना जरूरी है, चूँकि इसका रजिस्ट्रेशन हो रहा है, ऑनलाइन ही रजिस्ट्रेशन करना है, कहीं ऑफलाइन नहीं जाना है। आप हिंदुस्तान में कहीं भी हो, इस अवसर को मत भूलो। बिहार के बच्चों को कहता हूँ, खासकर आपका सत्र बहुत विलंब से चल रहा है, क्या ज़रूरत है, आप यहाँ आ जाओ, इग्नू में चले जाओ तो, और उसके साथ साथ कंपटीशन का की तैयारी भी करो, बहुत ही सुनहरा अवसर है। तो आज की खबर पर मैं एक नज़र डालता हूँ कि ये मैं बोल चुका हूँ, शताब्दी वर्ष है, साठ वर्ष स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग के हो रहे हैं और नई शिक्षा नीति आ गई है और इसको विधिवत लागू कर रहा है इस वर्ष दिल्ली विश्वविद्यालय इसी सत्र से, यानी दो हज़ार बाईस तेईस सत्र से। इसमें दिल्ली विश्वविद्यालय के कुलपति महोदय ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके छः नए कोर्स को एसओएल में जोड़ा है। जो लोगों <clears throat> जो कहना है दिल्ली विश्वविद्यालय का कि अट्ठाईस वर्षों के बाद इतना आमूलचूल परिवर्तन हुआ है। पुराने कोर्स भी चलेंगे, छः नए कोर्स हैं, छः में से चार कोर्स ऐसे हैं जो ग्रेजुएशन लेवल के हैं और दो कोर्स मास्टर लेवल के हैं। बार बार कहता हूँ, कुछ अखबार कंफ्यूज करके इस न्यूज़ को दिया है कि तीन तीन किया, लेकिन नहीं, चार बैचलर स्टैंडर्ड के हैं और दो कोर्स मास्टर के हैं। पहला क्या है, BBA financial investment analysis, BBA financial investment analysis F I A, wonderful course कि फाइनेंशियल, चूंकि आज निवेश एक बहुत बड़ा, बहुत सामान्य सी चीज होती जा रही है। हालांकि आज भी देश की मात्र चार प्रतिशत जनसंख्या निवेश में, उस ढंग के निवेश में विश्वास करती है, जहां आप कह सकते हैं कि, अ, उसको मनी मार्केट कह सकते हैं, तो या शेयर एक आम जन की भाषा में लेमैन के टर्म में शेयर मार्केट कर सकते हैं या किसी भी ढंग का इन्वेस्टमेंट गोल्ड में हर कोई बचत करना चाहता है और उस बचत के लिए बहुत अच्छे कोर्स का अभाव था, कुछ से भी चलाती थी, कुछ इधर उधर चलता था कि प्रॉपर चल रहा है, गोल्ड प्रॉपर्टी कुछ भी, जिस चीज़ में कोई बचत वो करना चाह रहा है बचत, तो उसका पूरा एनालिसिस का एक कोर्स है ग्रेजुएशन का, वंडरफुल कोर्स है। B M S, bachelor of management study, यानी जिनको एम बी ए करना है या इसके बाद नौकरी करनी है तो बैचलर स्थान के लिए एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी उनके लिए आई है। पिछले वीडियो को जरूर देखिए, उसमें मैंने कहा था कि सबसे बड़ी बात जो हुई है दिल्ली एस ओ एल के साथ, इसको एस ओ एल बच्चे बोलते हैं, कई सोल भी बोल देते हैं, स्कूल ऑफ ओपन लर्निंग, कि पहले 12 में 40% मार्क्स जरूरी था, जिसके चलते बहुत बच्चे छूट जाते थे। अब इसने जस्ट पास 33% कर दिया। अब इससे क्या है कि कोई भी आदमी नहीं छूटेगा। 33% का मतलब है पास 12 जस्ट। ऐसा क्यों किया गया है इसको भी जान जाइए। चूंकि नई शिक्षा नीति 2020 हायर एजुकेशन में कह रही है 2030 तक, 2030 तक कि ग्रॉस इनरोलमेंट रेशियो इनको बढ़ा के ले जाना है 50%। तो ये तभी पूरा होगा कि बैरियर सबको हटाए जाएंगे। तो डबल बैरियर, एक तो बैरियर लगा है कि आप नियमित कॉलेज में जाएंगे तो एडमिशन टेस्ट के थ्रू जाएंगे, ठीक है, लेकिन उसके बाद भी कोई हायर एजुकेशन करना चाहे तो अपॉर्चुनिटी की हत्या ना हो, अवसर ना मरे। दैट्स वाई ये सिंगल रीजन कि पैरेलली एक बहुत बड़ी चीज़ खड़ी की गई है। और वैसे भी इंफ्रास्ट्रक्चर बनाना, रेगुलर क्लास देना एक बहुत बड़ा चैलेंज है। और इस नई दुनिया में जहां artificial intelligence, machine language, data science और क्लीन एनर्जी के साथ हम चौथी औद्योगिक क्रांति में चल रहे हैं, तो इसके अंदर कोई ज़रूरत ही नहीं है हर कोई को ऑनलाइन ऑफलाइन जाके एक घिसे पीटे ढंग से कहीं से पहुंचना, दिन भर वहां रहना। तो इसके साथ आप बहुत सारे साथ में काम भी कर लेते हैं, ये खूबी है। तीसरा कोर्स इसने किया है बैचलर ऑफ आर्ट ऑनर्स अर्थशास्त्र। इकोनॉमिक्स ऑनर्स नहीं था और बहुत सारे बच्चे, चूंकि ये सारे ट्रेड व्यापार को संभालने के लिए दिनों दिन रात दिन इकोनॉमिक्स बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहा है। सिंपल ऑनर्स ग्रेजुएट किसी इंजीनियर ग्रेजुएट से ज़्यादा पैसे पे नौकरी पा रहा है, तो उसको भी फुलफिल कर दिया।
Fourth one is the bachelor of library and information science. चूंकि लाइब्रेरी का चाल चरित्र बदल चुका है, क्या बदल गया है, तो अब मोटी-मोटी पुस्तकों वाली बड़े-बड़े भवन वाली लाइब्रेरी को मेंटेन करना बहुत मुश्किल है। तो लाइब्रेरी के साथ जो इंफॉर्मेशन साइंस है, अगर 5G के हम ज़माने में हैं और 5G में ये कनेक्ट जब कुछ सब कुछ होगा तो आप सबके लाखों किताबों की लाइब्रेरी आप सबके छोटे-छोटे फ़ोन पे होंगे और जब जो चाहिएगा। चूँकि पूरा दुनिया चाहती है कि इंसान पढ़ने में रुचि लाए, बगैर पढ़े मेरा मानना है कोई परिवर्तन नहीं हो सकता है। और पढ़ाई एक ऐसी चीज़ है जिसके द्वारा आदमी अपने जीवन को बदल सकता है। आ गई बात मुझे याद पाइथागोरस की, जो फादर ऑफ नॉलेज कहे गए हैं, जो यूनानी स्कूल के हैं, सुकरात से भी पहले हैं, जिन्होंने कहा था कि धन हर कोई नहीं अर्जित कर सकता है। It is very difficult to earn money, to earn property, but it is a very simple things, anyone can earn, anyone can earn knowledge, learn knowledge. ज्ञान कोई भी ले सकता है, कोई भी पा सकता है। तो आज पाइथागोरस के सपना ढाई हजार साल बाद हमें इसमें पूरा होता दिख रहा है। सेकंड थिंग, ये all four are best for available for graduation programme. कोई एडमिशन टेस्ट नहीं, जो जाएगा कोई सीट का लिमिटेशन नहीं, Study मटेरियल भी है, क्लासेस भी होंगे और इससे बेहतर अवसर नहीं है। और StraightforwardClasses और पब्लिशर दोनों इसमें आपके साथ है। जो भी मदद चाहिए Study मटेरियल से, बुक से लेकर, मैं सब कुछ उपलब्ध कराऊंगा। Fifth course is a master of business administration, MBA. कितनी बड़ी बात है कि DU दिल्ली यूनिवर्सिटी में बहुत मुश्किल है फैकल्टी ऑफ मैनेजमेंट में एडमिशन लेना, लेकिन वही डिग्री DU का ही रहेगा और कितने सस्ते में और इतनी अच्छी डिग्री मिलने जा रही है। लॉटरी खुल गई। Master of library and information science, यानी अब पीजी भी है, बैचलर भी है और पीजी भी है। और आने वाले दिनों में हर पंचायत में एक लाइब्रेरियन का पोस्ट होगा, जो बहुत जगह है। बहुत जगह लोगों ने सोचा, जम्मू कश्मीर इसमें आगे था, शेख अब्दुल्ला ने, फारूक अब्दुल्ला के पिताजी ने ही लाइब्रेरी खोला नॉलेज के लिए। और बहुत जगह पंचायत लेवल पे है, तमिलनाडु में बहुत सारे ऐसे प्रयास हुए हैं, केरल में हुए हैं। और हमारे देश में लाइब्रेरी की बड़ी अच्छी परंपरा थी, लेकिन रख रखाव, पैसा, किताब में बहुत सारी चीज़ें, तो अब ये कोर्स कनेक्ट कर देगा। तो यकीनन नई शिक्षा नीति रोजगारोन्मुखी, समय की मांग पूरा करने वाली है और उसमें प्रयास, जीवंत प्रयास दिल्ली यूनिवर्सिटी द्वारा किया गया। धन्यवाद दिल्ली विश्वविद्यालय का, और आप लोग इसका लाभ उठाएं।
दूसरी खबर थी कि विश्वविद्यालय से अब छात्र कर सकेंगे एक साथ दो डिग्री कोर्स। पहले क्या दिक्कत थी, दुनिया में सब जगह ऑस्ट्रेलिया, अमेरिका, कनाडा की दो कोर्स आप फिजिकली भी कर सकते हैं, दोनों के रूटीन अलग होने चाहिए। दो कोर्स एक ऑनलाइन कर सकते हैं, एक ऑफलाइन कर सकते हैं, दोनों कोर्स आप ऑनलाइन भी कर सकते हैं, जैसे तीनों मॉड्यूल में आप कर सकते हैं, बशर्ते कि आप पीएचडी के स्टूडेंट नहीं हैं। अगर आप पीएचडी कर रहे हैं तो this is not possible. और बिफोर that, यानी आप ग्रेजुएशन डबल कर सकते हैं, मास्टर डबल कर सकते हैं, कोई रोक टोक नहीं। मतलब अपॉर्चुनिटी खोलने वाली बात है, हर जगह इतना अपॉर्चुनिटी दे दो कि बच्चे अच्छा करें। ये भी बात लागू हो गई इसी सत्र से नई Education पॉलिसी की। ये बहुत आग्रह था सबको, मतलब लग रहा है कि न्यू Education पॉलिसी इसी साल लग जाएगी, बहुत वाइब्रेंट है। हर कोई हमारे क्लास से कनेक्ट रहिए। ऐसी तमाम सूचनाएं इंस्टेंटली मैं दूंगा, चाहे GURUVAR का अंक डेली हमें आपके सामने लाना पड़े, मैं लाने को तैयार हूं, लेकिन आप साथ से जुड़िए, लोगों को बताइए। बताना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत सारे लोग अभी भी बहुत लेट खबर को कंसीव करते हैं, रिसीव करते हैं। ये गलत बात है। खबर लीजिए और उस पर एक्ट कीजिए, उसका फ़ायदा उठाइए। पूरा नामांकन का सत्र चल रहा है। इसी के साथ इसको यहीं विराम देता हूं। जय हिंद।